बिहार में NDA और JDU की नई सरकार बन गई है, पल्टी मारते हुए नितीश कुमार एक बार फिर से मुख्यमंत्री बन गए है वहीं भाजपा की तरफ से समराच चौधरी और विजह सिना को मुख्यमंत्री बनाया है, एक खबर हम आपको पहले ही बता चुके है इन गहमा गहमी के बीच अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या नितीश कुमार को NDA में जाने पर नुकसान हो सकता है तो चलिए पॉइंट बाइपॉइंट आपको बताते हैं कि NDA के साथ जाने पर नितीश कुमार को कौन कौन से पांच नुकसान हो सकते हैं पहला एंडिय में जाने के बाद नितीश कुमार को लोकसभा सीट के साथ समझाता करना पड़ सकता है यानि भाशपा पहले की तरह सतरह सीटें देने से इनकार कर सकती है दूसरा है इंडिये में जाने के बाद नितीश कुमार को अब भाशपा के दो दिगज और फायर ब्रांड नेता समराग चौधरी और विजय सिनहा से निपटना पड़ेगा जो की आसान नहीं होगा तीसरा चुराग पासवान के साथ समझाता भी मुश्किल होगा क्योंकि चुराग पासवान नितीश कुमार का अभी भी खुल कर विरोध कर रहे हैं चौथा लोकसरबा चुनाओं में मुस्लिम वोट बैंक का नुकसान जिलना पड़ सकता है क्योंकि लालू प्रसाद यादव समपरदाइक ताका आरोप लगा कर मुस्लिम वोटरों को अपनी तरफ खीचने की पूरी कोशिश करेंगे पांचवा और आखरी राम मंदर बनने के चलते भी मुस्लिम वोटों का नुकसान हो सकता है क्योंकि अब जेडी यू राम मंदर का समर्थन करने से नहीं हिचक चाहिए इसके लावा उम्मीद लगाई जा रही है कि लोगसबाच चुनाओ के लिए सीट बटवारे पर भी जेडी यू भाशपा और एंडिये के सहीयोगी दलों के बीच चर्चा जल्द होगी 2019 के फॉर्मूले के तहर जेडी यू की 17 सीटों की मांग इस बार पूरी नहीं हो सकती ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ नए सहीयोगी बने हैं जैसे जीतना माजी की हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा यानि की हम और राम विलास पासवान की पार्टी तूटकर चिराग और पारस गुट में बढ़ गई है तो चिराग को भी साधना बीजेपी की प्रात मिक्ता होगी वहीं अब नीतियश कुमार ने तेजस्वी यादव की तरफ से लगाया गया उन तमाम आरोपों पर क्या कहा और बिहार को लेकर क्या कहा वो सुन लेते हैं तो हम कोई जानकारी है नहीं व्यक्तिकरत्रूप से ना हमने कभी पुछा ना इसी ने पताया है इसके हम जानके नहीं से पर्मिकना आप देखिए हम लोग पूरे बिहार के दिकास के लिए रात दिन काम में लगे रहे हैं आज भी लगे हुए हैं और आप दोंसे मेरी आग देखे रहा है हमारा कि जो भी बिहार में जितना काम हो रहा है उसी को गौर से देखिए और उसी को प्रचारित करिए कि देखिए आपदा प्रवंधन के लिए भी एक एक काम हम करते रहते हैं